Hello everyone, this is Shivangi, welcome to SHIV classes. इस वीडियो के थ्रू मुझे आपका जो डाउट है असाइनमेंट सबमिशन को लेकर कि उसकी लास्ट डेट कब है या हमारे स्टडी सेंटर में असाइनमेंट सबमिट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना, आपको क्लियर हो जाएगा कि आपको कैसे सर्च करना है। मैं आपको बता दूंगी, आप अलग-अलग रीजनल सेंटर से हो, अलग-अलग आपका स्टेट है, तो एक-एक स्टेट का अपलोड करना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा मेरे लिए। तो मैं आपको बता दूंगी कि आपको कैसे सर्च करना है, तो आपको पता लग जाएगा कि आपके स्टडी सेंटर में असाइनमेंट सबमिट हो रहे हैं या नहीं। पहला तो ये है कि आप लोग अगर विज़िट कर सकते हैं अपने स्टडी सेंटर, अगर आपके घर के आसपास ही है, ज़्यादा दूर नहीं है, अगर आप विज़िट कर सकते हो तो बहुत ही अच्छा है। और अगर आप विज़िट नहीं कर सकते तो आपको कैसे सर्च करना है कि आपके रीजनल सेंटर में असाइनमेंट सबमिट हो रहे हैं। तो अगर आप दिल्ली से हैं और आपका रीजनल सेंटर टू है, DELHI REGIONAL CENTRE 2, IGNOU आगे लिख देना, ठीक है। तो मैंने सर्च किया हुआ है तो आ जाए, आ गया है ये देखो welcome to, ये जो है। अब इसमें स्टूडेंट कॉर्नर है, ये आपको दिख रहे हैं यहाँ पे, देखो पहले वाला लिंक है, यहाँ पे आपको दिख रहा है contact us, student corner, guideline of for submission of news and event announcement और काउंसलिंग। तो आपको न्यूज़ और इवेंट पे जाना है, न्यूज़ इवेंट पे जाएंगे, न्यूज़ इवेंट पे क्लिक करा तो आपके सामने जो शेड्यूल है वो सारा आ जाएगा कि किस चीज़ को लेके नोटिफिकेशन रीजनल सेंटर जो टू है दिल्ली का उसने दे रखा है, ठीक है। अब देखिए न्यूज़ एंड इवेंट क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा आ रहा है एटीन्थ मार्च को information for submission of assignment for June twenty twenty one term and examination. तो इस पे आपको क्लिक करना है, इस पे आप क्लिक करेंगे, जो भी आपका रीजनल सेंटर आप देख लेना, ठीक है। न्यूज़ इवेंट पे देखना है, स्टूडेंट कॉर्नर्स पे देखना है, या फिर अलग से आ रहा होगा कि असाइनमेंट सबमिशन डिटेल। अब देखो यहाँ दे रखा है, इंफॉर्मेशन पे क्लिक करा हमने, PDF ओपन हो जाएगी। ये देखिए, ये जो दिल्ली सेंटर टू में जितने भी रीजनल सेंटर हैं, ठीक है, उनके असाइनमेंट का दे रखा है। अब जहाँ पे ऑफलाइन होंगे वहाँ लिखा हुआ है बाय हैंड, और आपको डे भी दे रखा है फ्राइडे, सैटरडे, संडे, ठीक है। विवेकानंद कॉलेज में ऑनलाइन मोड है, तो ये सारी दे रखी है आपको ईमेल आईडी, तो आप इस पर कर सकते हैं। लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज है जिनका बाय हैंड है और ईमेल भी दे रखा है यहाँ पे। ये देखिए सब लिखा हुआ है, जिसका जो भी स्टडी सेंटर है आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। इसकी PDF मैं प्रोवाइड कर दूंगी, आप लोग चेक कर लेना, जो भी जिनका भी DELHI REGIONAL CENTRE 2 है। तो अब आपका जो भी रीजनल सेंटर है, चाहे आप किसी भी स्टेट से हैं, आप जम्मू से हैं, आप कोलकाता से हैं, एमपी से हैं, यूपी से हैं, दिल्ली से हैं, कहीं से भी हैं, अब आपको किस तरीके से सर्च करना है वो मैंने आपको बता दिया है।
और सर्च करने के बाद देखो, या तो न्यूज़ एंड इवेंट में दिख सकता है असाइनमेंट सबमिशन का, या अलग से भी लिखा हो सकता है असाइनमेंट सबमिशन डिटेल, या फिर स्टूडेंट कॉर्नर। ये तीन में देख लेना, इन तीन में किसी ना किसी में आपको दिख जाएगा। और अगर आपको नहीं शो हो रहा है तो एक बार आप अपने स्टडी सेंटर ज़रूर विजिट कर लेना, क्योंकि मार्च में सबमिट होने लगते हैं। अगर वो कहेंगे कि भाई ऑनलाइन सबमिट हो रहे हैं, अभी किसी के किसी ने मेरे को मैसेज भी करा था कि मैम हम गए थे और वहाँ उन्होंने मना कर दिया कि अभी हमारे पास कोई नोटिफिकेशन नहीं आया, तो वो स्टडी सेंटर आपको वहाँ बता देगा कि कब से सबमिट होंगे। तो एक बार आप विज़िट कर लेना, जिनको ऑनलाइन मिल जाएगा डिटेल सारी उनके लिए तो अच्छा है, और जिनको नहीं मिलता तो एक बार अपने regional sorry study centre ज़रूर विज़िट कर लेना, ठीक है। और अगर आपका कोई भी डाउट है किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग तो वो आप मुझसे कमेंट करके या मेल करके पूछ सकते हैं। Thank you.